दिन में स्टडी करें या फिर रात को स्टडी करें कौन सा टाइम जादा बेतर है कौन से टाइम में पढ़कर जादा माक्स ला सकता हूं तो दोसनों आप देखते रही आज के इस वीडियो को और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि दिन वाला टाइम जादा बेतर ह हैं दूर हो जाएगी क्योंकि मैं आपको बताने माला हूं कि आर दिन में पढ़ने के क्या फायदे होते हैं और रात में पढ़ने के फायदे होते हैं और चीज़ वाक्त लेक्ट बतावा जिसका फॉलुकर लोगे तो फिर आपका जो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं benefits of studying during a day तो दिन में पढ़ाई करने के सबसे पहला फायदा तो यह होता है कि आप अपनी की लॉविक को सबसे कवस करते हैं नेक्स पॉइंट है कि बाइचांस आप पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ाई करते करते आपको कोई डाउट आ जाता है तो उस डाउट को अगर आप दिन में पढ़ाई कर रहे हो तो बहुत ही आसानी से सॉल करवा सकते हो क्योंकि डूरिंग डे टाइम आल्मोस्ट आप किसी बहुत इंपोर्टेंट है और दिन वाली स्टडी को बहुत ज्यादा बना देता है कि जब आप नेचुरल लाइट में पढ़ाई करते हो तो आपकी आँखों पर कम प्रेशर पड़ता है और यह बहुत सारी स्टडी में भी प्रूव किया जा चुका है कि नेचुरल इस वे बेटर दिन आर्टिविशल राइट तो यह एक एडवांटेज मिलता है उन बच्चों को जो कि दिन में पढ़ाई करते हैं नेक्स पॉइंट आपको ही मिल जाता है कि लगबग जो अपनी इंडियन सोसाइटी है या फिर जो ओवरॉल सोसाइटी रहती है वो दिन मे थे दिन में पढ़ने के फाइदे अब मैं आपको बता देता हूं कि रात को पढ़ने के क्या-क्या फाइदे होते हैं तो रात को पढ़ने का सबसे पहला फाइदा होता है कि जो माहूल रहता है एकदम पीसफुल माहूल रहता है और उस शांत माहूल में आप बहुत ही अच कर सकते हैं नेक्स पॉइंट है रात में पढ़ने का जो की बहुत ज़्यादा बेनिफिशल है और वो यह कि आधी दुनिया इस टाइम पर सोती है तो इस टाइम पर जो शोशल मीडिया नेटवर्क से रहते हैं वो बिल्कुल एक्टिव नहीं रहते हैं आपके फ्रेंड्स फै ज्यद्ध क्रिएटिव और और ज्यद्ध एफिशिंट हो जाते हैं तो हाला कि परसंट से परसंट पर डिपेंड करता है लेकिन हां मिजह परसंट में पाई गया कि रात को और ज्यद्ध कर दो इस चीच को भी आप अपने पढ़ाइव में डेफिनेटली यूस कर सकते हैं तो मैंने आपको दोनों के फायदे बता दिए कि दिन में पढ़ाई करने के क्या फायदे हैं और रात में पढ़ाई करने के क्या फायदे हैं हाला कि अब यह बिल्कुल परसंटू परसंट करता है कि कौन दिन में ज्यादा एक्टिव रहता है कौन रात में ज्यादा है तो जहां पर एकदम सबकुछ आईडिया ले सबकुछ एकदम शान्त है कोई चाहता डिस्रेक्शन नहीं है तो दिन में पड़ाई करना उसके अलगी आपको परक्स मिलने वाले जैसे नेच्रल लाइट में आप आराम से पड़ाई कर सकते हो सो अब मैं आपको कुछ ऐसे फंडे बताता हूं जिसको अगर आप फॉलो करोगे तो वेदर दिन में पड़ाई कर रहे हो रात में पड़ाई कर रहे हो आप अपनी जो स्टड़ी आउट्पूट को एकदम मैक्जिमाईज कर सकते हो और एकदम बहुत ही एफिशेंट वे में आप स्टड़ी कर सकते हो सफस्ट पॉइंट है मेक रूटीन तो आप बहुत ही अच्छा सा अपने लिए रूटीन बना लीजिए बहुत सी बार क्या होता है हम पड़ाई करते हैं लेकिन बहुत ही इर्रेगुलर इंटेवल्स में आज पड़ा तिन दिन बात फिर पड़ा फिर उसके बाद एक अपते बाद पड़ा तो यह अगर हम प्रॉपर रूटीन नहीं बनाएंगे तो बहुत है तो अपने लिए प्रॉपर आप रूटीन बनाएं नेक्स्ट पॉइंट है रेस्ट आप दिन में पड़ाई करें रात में पड़ाई करें लेकिन आपको ध्या आप दिन में पड़ रहे हैं तो ओळे विंडो लेस्ट में नेच्रality में पड़ने में की को.. दो बड़ेस घ्ला जाम के टाइम पर या रात की टाइम पर रहे तो फिर वहां पर कीशीक करें के टीबल स्टेबल हम नाइच्छी को लिए गर्प्र लाइट रखें रहें ग्स जिससे हमारी आँखों पर ज्यादा प्रेशर ना पड़े और लास्ट पॉइंट है टाइम मेनेजमेंट तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है भले आप दिन में पड़ो रात को पड़ो प्रॉपर अगर आप अपने टाइम को मेनेज करते हो तो इससे आप चेडूल बना लें कि किस टाइम पर आपको क्या पड़ना है तो उससे और ज्यादा आसानी हो जाती और अपने टाइम को आप पिल्कुल मैक्जिम पॉसिवल बे में यूटिलाइज कर पाते हैं तो उमीद है कि आप इस वीडियो से समझ पाएंगे कि दिन में पड़ना ज् प्रेस्ट करना आप सीवी चीगर एक्जाइम देना चाहते हैं तो सुबह दस बजे से आपके पेपर होते हैं अगर आप रात पर पड़ाई करेंगे तो दस बजे के असपास आपको गहरी नीद आएगी और अगर आप उस दस बजे के आसपास पड़ाई करने की एक हैबड करना स्टार्ट कर दें तो भी आपका काम बन जाएगा तो अब आप जीत सकते हैं पाच करोड तक की स्कॉलर्शिप का मोका और इसके लिए आपके लिए लाया है अनकेडमी एमर्ज जूकी है एक एक टेस्ट और बच्चों यह जो टेस्ट है वो होने वाला है ट्वेंटी एमर्ज और यहां पर सिर्फ एन्रोल करने पर अनकेडमी हर दिन साथ लग्की विनर्स को चुनने वाला है और उनके घर पर पहुंच जाने वाला एक सर्प्राइज बॉक्स अलब कॉंपेटिशन तो होगा 20 तारिक को लेकिन अगर आप आज ही एन्रोल कर लेते हो तो एन्र और भी बहुत सार एक्साइटिंग प्राइस आपको हैं पर इंतजार कर रहे हैं बहुत ही सिंपल बेसिक लेवल के लॉजिकल रीजनिंग और मतलब एक टेस्ट रहने वाला है और जरूर से इसमें पार्टिसपेट कीजिएगा क्योंकि आगे करियर में भी बहुत जड़ा ह है काम में आने वाला है हर जगे वाले आप यूपी एक्जाम दो या फिर कोई भी गवर्मेंट एक्जाम वहाँ पर एप्टिटूट का जरूर से एक पेपर रहता है और उसके लिए आप एक अपनी तयारी का जायदा ले सकते हैं और बहुत ही अच्छे से अपने आपको प लिंक मिल जाएगा आप इस वीडियो को अनकेडमी आरुग्य पर देख रहे हैं और अनकेडमी एक ऑनलाइन एड्यूकेशनल प्लेटफॉर्म है आप अनकेडमी पर सी बीसी एक्जाम्स की तयारी कर सकते हैं वो भी बिल्कुल इस्ट्रक्चर वे में इसके लिए आपको ए बहतर वे में अपनी पूरी तयारी को कर सकते हैं अगर आपने वी तक प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप यूज कर सकते हैं कोड एपी सर लाइब को और इससे आपको 10 प्रतिशत का डिसकाउंट मिल जाएगा अनकेडमी प्लस के सब्सक्रिप्शन को लेने प प्लस के लिए जहां पर इंडिया की टॉप फेकल्टी आपको यहां पर पढ़ाने वाली है तेन उसके बाद आपके पास युमानिती के लिए यहां पर बेचे स्टार्ट होने वाले जहां पर आपको हर एक प्रकार के सब्जेक्स यहां पर कवर करवाय जाएंगे के स्ट्रीम के लिए आप बैचे स्टार्ट हो रहें तो एक बार जल्दी से आप इसको अनकेडमी पर चेकाउट कर लिजेगा और अगर आप इन्रोल करना चाहते हैं तो आप यूस कर सकते हैं हमारा कोड एपी सर लाइव चहां पर से आपको 10 पतिशत का डिसकाउंट भी मि आपके लिए बनाने के लिए सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बैल एकन को जरूर से दबा दीजीगा तकि हमारे चैनल के लिटिस्ट नोडिविकेशन आपसे मिसना हो दोस्तों धन्यवाद जय हिंद जय भारत